बहुती प्यारे दर्शकों, सार्यानू प्यार परी सत्सिरी एकाल, आज तो हाड़ी सेवादे वेच, साड़े बहुती सतकार जोग, बहुती प्यारे साहतकार, बहुत प्यारे शायर, शिरी सुरेश हंडे आलवीजी, इननू तो हाड़े रूबरू कर रहे हैं, जो किसे जान पहचान दे मुथाजनी हैं, जिनना दे बहुती प्यारे गीत, बड़िया प्यारिया अवाज़ां दे विच रिकॉर्ड होएने, कि तुसी सारे ने उस सारे गीता नू बेहद परवां हुंगा रादिता, इस करके अज साड़े बहुती सतकार जोग साड़े इलाके दे विच एक चंगे स्टूडियो वजो नामना खटन वाड़े बिला बरॉज एंड कर्म तेज, ओस स्टूडियो दे विच आजे रिकॉर्डिंग हो रही है, पिलो तो हानो मिला रहे हैं, शिरी सुरेश हंडे अलवीज, सासरी सर जी तुसरी प्यारपर यह 聊े हैं, शरीकाल जी, तुसक्ति एक मकबूल Сाहितकार हो तो हाड़े गीता ने काफी čर्चा शेडी एक चंगे गीतकार vendor वजो हम्दे हिस्से जड़ी मकबूलियत ही है, ओ दर्शकां तो लूपी लूの क Turnsो बेन्ति करूंगा, तुसिए जिथ तुसी पखो कलांदे स्कूल वेखे दा साल तों सिवावन वा रहे हो इंगलिशी दे लेक्चिरार वजों सब तो पहला मैं तुहानों क्वेस्टने करूंगा सर तो हाडे पड़ाये होई विद्यार थी वखो वख आधे ते वखो वख सरकारी नौकरिया ते वखो वख ते ओधे पिछे तुसी साहित नो ते अपनी एजूकेशन नो किमें बरकरार रहे हैं देखो परवजी जी सब तो पहला ता देखो मैं तो अड़े दर्शकानों भी मतलों एहे शेयर करना चाऊना भी जेकर मेरी जिंदगी देविच मतलों एजूकेशन दा पक ना हुंदा जानिके जेकर मैं अधे आपके दा प्रफेशन ना अडॉप्ट कीता हुंदा ता हो सकता है मेरी जिंदगी देपिछ कोई होद ना हुंदी क्योंके मैं एजे टीचिंग लाइन नो एजे होबी अडॉप्ट कीता सी ते इस तो बाद एनो एजे प्रफेशन मतलों चूज कर जे में कहां दे हुंदे हैं मतलों बड़े बड़े विद्वान कहेंगे भी जो तो अब किसे व्यक्ती दी जोड़ी होबी ते प्रफेशन मिल जाना तां फिर हो किसे भी किते नूँ चार चंद लग जाना हुंद मैं कोई देच आप दी बड़े ही निका रहे हैं जो जो मेर कोई आर्मी कोई पुल्स वेच फॉर्न वीच भी सैटल होई है या बख बख डिपार्डमेंट दे विच जोब कर रहे हैं ते रस्पेक्ट भी मिल रही है इस करके बस मैं एही करना चाना दर्शकानू भी जेकर मेरी जिंदगी दे विच अधिया आपके दाकिता ना हुंद दे यर विल वी नो अग्जिस्टेस ओफ माइन मेरी जिंदगी दे विच कोई हों दे नहीं से अधिया एक साहितकार वजों तुसी बहुत नामना खटे है तो हड़ा पिछे जे आया एक गीत जो राजे बरार दी प्यारी अवाज दे बेच रकॉर्ड होया सी सुपने दा मह मेले आना चानक कदे वी चकोरा नू एवे असी सुपने दा महल सजा लिया नौजवान पनीरी बलों नौजवान वर्गबलों बे हद पसंद कीता गया ते एस गीतों तो हड़े हाव पावने जड़े वो ए परगट होये के तुसी बिरहा दे सुल्तान मरहूम कवी शिरी शि तुसी ओना दे विचारानाल सेमत हुंदे हुए अपनी रचनामानों जेडी है जेडी तरजीद नेयों जा अपनी रचनामानों ओना दे अधा आर्ताई तकरीबन लिख देऊं एदा की सबब वनेया के लोग तुहानू बिरहा दे सल्तान बजो मानता दे रहे हैं देखो प पुमपेर कारा दी वे कावत शेब कमार बताल भी मेर Besides का रहा दी मेरे श्क मलाज जी के लुने का अश्क हकीकी हिच मेशा मैं इश्क गिए जान का मैं हिंच्ऺ मिच अटेफ मेह र Ci र पाया दे लौक करने की मेरे आर्टीकल भी काफी जब पबीश होए दोजार नौदे बिचे शैद मेरा गीतर काड़ होया सी तोर जाना ओथे जित्थों आवे ना कोई जाके राख सिवे दी फरोल में नू पालेंगी तूँ आके ना जामा गे पोलते नू कावरांच जाके तर्दानू जिंदगी दे पले पालेया मेले अना चन्न कदे पालेया मेले अना चन्न कदे बीच तो रादों आए वे अथी सुपन्याता महरी बना लेया जाने के इस गीतने मिनू कहें ना मतलब जे में कहने हुं देया ना भी फार्ष तो आर्ष भी लोकांच मेरी पहचान मानगी भी मतलब इस तो बाद ही जड़े मेरे मेरे मेरा जने के तखल्स हंड़े आलवी यानिके शेप मरबटालवी ते हंड़े आलवी दे ना ना मिनू मतलब हो करते है इस तो बाद आज लोक मेनू अधिया अपन दे कित्ते तो वाज जान देया भी कुई हंड़े अलभी भी कोई शक्ष है वाकिए खुदा दा ते समेशा मैं इश्क रखीकी ते विश्वास कीता है ना कि इश्क मजाजी ते जो मेरी जिंदगी चे बाप्रया वही मैं अपनी कालमनों हाथसा देन दी कोशिश कीती है बहुत अनुबात बैसे था है साहतकारनों कवीनों आपनिया सार?ज्शकरा बहुत आलंदे बंदे बंदे बिखणा मेंC बंदे देश्वाक us सब्सड़े दो fate Oh सवार्ण पडोरी वाज़ पिचाया सी ते ओगी इतने भी मतलव साउसिंग बेदल जी दे मतलव रूब कीता ते काफी उन्हें ने कहा भी तो अडीजडी लिखता है भी ओओ शेप को और पडावी ने में लिखा दी है ओदिज मैं लिख्या सी चले आंदे बांग लंगी जाज चंद्री बैठके ख्याल ना चते आन ते रातर ये रब बांग पूजा सोने सजना धी करिए बीद चुक्ते सुख कदे ओने नी दुवारा हार थांते मिलू मेंनों दुखां दाके नारा ऐसी बज़ी ही जरांदी शाल सोनी है कर गी जवानी बर वाद चंद्री टास अब बहुत कुछ लिखें पर यानि के अनुन तक मैं नूना है मेरे देल देक ए रचना बहुत क्रीब है उसी शाकर रचना दा मतल जिकर कीता ते दर्शकानू तो अडे रूबरू कर देता ये मिनू जड़ी रचना मिनू अब दी शाकर रचना लग दी है हां जी संसार दा हर मनुख अपनी मिट्टी नड जुड़के रहेंद है ओधियां वजपणनियां जादा ते ओस नगर्दे वेच जित्थे उने जनम लेया ओथे बताय होए पल ओ जीवन दे अंतम पल समय तक अपनी जहन दे वेच का महुदा रहेंद है मैं तुहान नू ए पुछ पिछे टैली फिल्म लिखी सी मिट्टी दा मो जोड़ी बहुत पसंद कीती सरोतियां ने दर्शका ने बहुत पसंद कीती ते कमेंट बॉकसा देविच ओ बड़े प्यारे उनना ने अपने कमेंट कीते कि सार जी ऐसी फिल्म कोई द्वारा सानू देओ ओस मिट्टी दा मो इड़ा लिखन दा सबाब है ठीक है ना भी कैन दा मतलब चाहे लोग मिनू शेब को अरवटार्मी ना कॉम्पेर का रहे ने प्रंतु मिनू एब नहीं पूलना चाहें दा भी मैं लोग का नू सेथ भी दे रहे हैं भी जड़ा मेरा कित्ता हो ते आपन दा कित्ता है ठीक है पसंद आई ते लिखन दा जिसवाग सबाब है कैन ना मतलब हर एक शक्स हर एक व्यक्ति ते ओहो अपने बतन ना मो कर दे कर दे एदा मेरे ड़ा मैं विशा लेता सी भी जमें अजकल लोग बार जा रहे हैं ठीक है ना मेरे मतलब को भी आउन आले समेच भी हो सकता है भी आ पार थी चुक्रनाला कोई रहना नी ठीक है ना इस करके भी जड़े लोक है भी वह बार जा रहे है ने इस करके मैं ची लोकानों यह भी संदेश दिता सी जानिके डायलोग दे जरीए ठीक है ना जमेदे च कैन ना मलग कार्मतेज जो मेरा स्कुवेंट है ठीक है ना इस जानिके स्टेंडर कमेंड आले है वी ओदा पिता काय रहे है वी तू इदरा के रहे के बहुत कुश कर सकते है ते दिच मैं कैसी बाहर चले जाओ चाहे प्रांतु अपनी संस्कृति अपनी सभ्याचार नो कदे ना बिसारो ते दिच मेरा एक सौंग भी आया सी तुसी को अ पानी अखियां चों बगदा सुनना हो रहे है पन्याप पर देशानू चले पानी अखियां चों बगदा तेरे बाचों साटा है जी नहीं लगदा है जी नहीं लगदा सुनना कर गेयो कर खाली कर गेयो कर सुनना कर गेयो कर फूदा सियाने पले सुनना हो रहे है पंजाब पुत पर देशानू चले पर देशान चले लिखन दा सबाब बही सी बी कैन दा मतलब अपने डा पंजाब है उसकार के फूद समय भी अपने पंजाब नू बचा लिए बस ऐही कारण सी मिटी दा मो लिखन दा लोका मोलों बहुत प्यार भी मिले या ते बहुत ज्यादा जी में तुसी कर ने मिल रहे हैं जिनने भी साहितकार होए ने जा मवजूदा समय देविच है ने मांदे उपर बहुत कुछ लिखा गया ते इतों तक मरहूम कुलदीप मानक जी ते देव थरीकें वाड़ी रचना बड़ी प्यारी जो अज भी बेहद प्रसिद होई है ते होर अगे थोड़ा जावां ता गोर्की जाने पूरे दा पूरा मांदे उपर नावली लिख मारया तो मैं तुहानों वे पुछ रहा सां तुसी हर बिशेत अपनी कलम अजमाई हर सवजेक्ट नों टच की कर्म दी कोशिश कीती एक तोहड़ा लेखा होया गीत जो बापू वारे आम साहित कारा बलनों कवियां बलनों बहुत कट लेखा गया बापू दे सवंद चे तुसी ओ बापू वारे जो गीत लेखा ओ भी बहुत उन्हें प्रसिद्धी खटी ते बड़ा पसंद कीता गया ओ किमें जेहन दे विच आईडिया आया के मां वारे बड़ा कुछ लेखा गया पर न बने यां ते ओधी यह दो लाइना वी दर्शिकान दे सान मुख देखो बापू गीत जी में बापू टाइटर तो भी पता लगदा जी ठीका ना भी जिंदगी दे विच बापू साधी जिंदजान होंदे है ठीका ना भी इन दा रभवर गा आसरा होंदा जी ठीका ना जाओ छाहिए मैं अपने मर्हूम पिता श्री सिंदरपाल गीता किता ।िस आंग ऑट्का लूट अंरू डूडी डेडिकेटेटेड टू माई फादर शिरी सिंदरपाल बट ऑर सो डेडिकेटेटेटेड टू आल दा फादर जा औफदाबार् टू पे रिस्पेक्टेज अ अपने अउलाद देली बहुत कुछ कर दें जी करना जमें एदे विच मैं कहे रहे हैं शेती मुड़के आजा बापू जी नी लगदा मेरा है भी एदे चिक कहने के कैन दी कोश्री किती है किने मार्जी अपा मत्हेरा गड़ लिए ठीक है भी मां पे उतों बिणा कोई पीर न किने मर्जी अपा मत्हेरा गड़ों मत्हेरा गड़ों मत्हेरा गड़ों मत्हेरा कोई पीर नहीं तिस दागो पुहने रा है छेती मुड के आजा बापू जी नी लगदा मेरा है एक वारी ता आजा बापू जी नी लगदा मेरा है अगली बेंती तुहां नू करां अपने अपने नगर दी अपने पेंड़ दी मिटी दे मोर नाड जुड के तुसी हंड़ी आए पेंड़ ते एक डाकूमेंटरी भी बनाई पिछे जे जो दर्शका ने बहुत प्यार कीता बहुत पसंद कीती इस स्टूडियो वाले बिल्ला ब्रो जी ते कर्मते जी आंदा बिशेश जोग दान रहा कुछ ओ आइडिया तो हड़े दमाग चे किस तरह को मैं सारे नगर नू फिल्माउन दा जा दर्शका ने पेश करना दा देखो जी मैं पहले कहा चुक्यां भी हार एक शक्स दा यानि के पहला हो पेंड़ नाम होंदा है जी ठीक है ना भी एजडी डॉकुमेंटरी में तोन्हों शौट बीची दास रहां जीडी मैं डॉकुमेंटरी दे विच बिशा लेता सी बिकता हंड़ाई दा इतिहास जी प्रातने या की सी भी कैना मतलव साथे हंड़ाई ने मतलव गड़े तो लेके कंबैना तक ट्रैक्टरां तक तक त्रक्की का लिए फिर विच मैं तखा है वी पहला जमें साधे जग्का चल दा हूंदा सी ठीक है लिए अशी कंबैना तक चले गए जाए जीक है ना ओड़ल वह लिखे जिकर कीता है जो बार रहके भी अपने पेंड़ बारे सोच रहें इस करके जो अपने बढ़न दे कोश्ची कीतिए ओसी की टींचोन च्रीप अउड कर रहें आपूँ प्रॉडिज चूमेंज भी आउटलेट आ गया स्टेंजर्क्मेड कमेंड आगी बिलकार नो बेटियां बचियांनों संसार्द हर मनुख प्यार करें तुसे प्यार करना जड़ नजरी या प्यार करना तरीका एत्षों तक तुसी अपनाया यह प्यूं कुल सेरे पहुंचा दिता के संसार दे ओपर जो ती यादा योगदान है वो किते भी नहीं मिलेगा जा किते नहीं होवेगा तो हड़ा पिछे जेक आया गीत रिकॉर्ड गीत एहसान ते जीदे वेचे तुसीं बिशेश करके ती यादा जेकर कीता ती ये तेरे मापयां ते एहसान बढ़े ने ओके में तो हड़े दमाग चे गल कुमी के तीयानु मैं एस पदर ते जाके खड़ा कर देवा ओदे वारे कुछ दर्शकानु चाने ना देखो जी मेरे तीयान ते में बावलगी तो है एहसान दा तुसीं ना लेया ठीका ना जी बी कैन दा मतलब मेरे त इस और करके मैं जड़ा हैं लोगानों मेसज देन करके को अग्या ना जरूर आइद बुण चेंज बैर नका जिक अब दे तिन्हें बेटियां नाले आशी रावी चाहत्ती तुमननु पुत्तांदा दर्जा देना है तीयां भी किसे तो काट नहीं ये मैं सारे नूस नेशा देना है तीयांदी लोडी सुरेश मनावे तीयांदी लोडी सुरेश मनावे बेच हंडयाए लोक हैरान बड़े ने पुत्त दी कमी महसूस न होई तीये तेरे माप्यांते ऐसान बड़े तीयांदी लोडी सुरेश मनावे तीयांदी लोडी सुरेश मनावे बेच हंडयाए लोक हरान बड़े ने पुत्त दी कमी महसूस न होई तीये माप्यांते ऐसान बड़े ने तेरे माप्या ते ऐसान बड़े ने जयाक दो मेरा एक बावल गीता है थी ठीक है न ओधेच मैं जिकर किता सी लोक ना मुंडे नू तरजी दे रहे ने इह मैं कहके कोई मुंडे दी का आयनी का रहा भी बेलू डिकलाइन का रहे हैं ठीक है बिर भुरुको mulher तेरी संसरे कि शेके सब्सक्राइब और चेही पाइसी भी लोगों तीनों को खविच मार देले। सिर्फ मेरा यही गीत लिखन दा मकसद लोग करनों संदेश देना सी वितियां भी किसे भी गालतों काटनी पर एक गल मैं जरूर करना चाओना प्रांतु तीनों भी यही चाहिंदा है ठीक है ना भी कैन दा मतलब अपने करेक्टर पती बफादार रहे के भी अपनी जड़े प ओधना जुदों गलवात दी विचार चर्चा चली ता आखण लगी मामा जी बच्चेता डातार बाहर जा रहे ने मेरा बेटा भी चला गया मेरी बेटी भी चली गई पर ओस बच्ची दा अंदर ला दर्द ओने शब्दा राही जो ब्यान कीता ओ मैं तो हाडे सामने दो मि विच बठाके आउने आ ता वापस आके मामा अपने बच्चेते लाहे होए कपड़यानू वाशिंग मिशीन दे विचने तो अधियां एन्ना दर्द एनी ममता एन्ना बच्याना प्यार ओ फिर जड़े कपड़े ने बच्चेते उतारे होए कैनेड़ा जान लई जान लई फिर ओ मामा अपने हंज़गा नालतों हो दिगाने ए उस बेटी दे बड़ी प्यारी बेटी दे विचार सी मैं तो हानू पुछ रहा सा टैली फेल्म जो तुहां डी आई सी मिट्टी दा मो ओ दे विच तुसी पुत प्रदेश गया ए गीत बड़ा बहुत पसंद कीता गया मैं द्वारा फिर पुछ दा तुसी एस गीतनों लिखने लई तुसी मांदे विच की सोचा के बच्चेयानों बार जाना चंगा है जा बार नहीं पेज़ना चाहें दा बच्चेयानों की दस्याओ दे विच देखो परमजी जी मैं दर्शकानों पहले हैं अंतरा दास्चु क्या मैं थोड़ा जिकर करना चौना गा बी काहन दा मतलों जिड़े लोग ने मतलों अपने पुत्त अनुबार पेज रहें चीक है न भी काहन अमलब पुछ ना हो रहे हैं इस करके भी जे इस तरह रहा ता एह पंजाव दा दुखांत होगा इस करके मेरा लोकर नू बस घी लिखन दे जरीए संदेश देता है भी अपन इस दुखांत नूं रोक सकीए भी कैना मतलब सुनना हो रहे है पंजाब पुत परदेशान चले भी रोक सकीए ते मुडबतनी आपने कामली प्रती वफादार रही है बस इह लिखन दा मेरा स्वाब से बहुत अनुबात तुसी क काफी उची स्टेज दे बैठे हूं एस समय एक साहतकार भी एक दे आपक भी ते एक चंगे इंसान भी ते बाकी ब्राह्मन परिवार दे बेच जनम लेन करके तुसी ता विद्या दे मारतांडों ते पहला तो ही आपने करान दे विच विद्या शास्तर बड़ी गिंती दे देखो परमजी जी मेरी लाइफ चे बहुत इंसान ने मैं तो नू जेकर करना चोणा भी कैन दा मतलव मेरे दादा मरहूम पांड़त बास देव शर्मा जी जी करना भी ओहों सांस्क्रेट दे बहुत महरसा ची करना भी कैन दा मतलब उन्हां तुम्हां बहुत को सिख्छी ता ने जिननने ने अंदरुनी ते बारी तारते बहुत ज्यादा हूंसला देता जी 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 तो बात रूहा ते तो बाकि केम्हान का मेरी फैमिली दा मतलब सब्सक्राइब आए ठीक ना बी मैं फ्रैक्ली कहूंगा भी जाद कि दिन चिता बंदेनों किसें परसिदी मिल दी डीक में जाद अख़वार देविच आटिकल आ जान देए जा कोई सौंग आ जान दै जा लोक का बलो वदिया रесп में तो डिक लेक जिकर कर रहे हैं जब गीत आई हिस्त उपने ता महला उमें कहने मतले मतले में कभी दुनिया अलाग दुनिया हो दिया मैं रात रूंग गीत लिख रहा है तो देख उठके 11 बारा टाइम सी गा अच्छ बस आज अंतरा सुन दस्या थी तुर जाना उत ते जि मतलब मेरी जिंदगी देविच जड़े विर्या जने के मिनूं हो असला देडम बाले ने टाइम टू टाइम मिनूं गाइड करते हैं तुसीयों जे में मेरे दोस्त मतलब कामदीब जी रटाइड प्रिंसिपल ते जड़े स्टूड़े जो मैं बैठा आज जकल हाना के मेरा में लेना ना दो साली होया को मैं फ्रैंकली बोलूंगा ठीक ना ते कैना वला एमिनूं टाइम टू टाइम टू टाइम टे इना अब डपन लालो मेरी रिस्पेक्ट भी कर दे हैं जड़े अपा स्टूड़े जो वेच बैठे हैं बिला ब्राज और कर्म तेज ठीक ना भी जिन्दगी देविच बहुता जोगदान है मैं अपनी पुस्तक सुपने दा महल मतलव परकाश कीती सी ओना दे आशीरवाद सदका ही मैं मतलव देपड़े चाह सके सी ते जिन्दगी देविच होर भी मेरी मतलव मेरी रूत जूदे जड़े प्रेमी ने ओ मिनू बहुत जा ते रबगे ही दूआ कर दे हैं वी मनजल भी बहुत जल्दी है पनू हासल हो जे वस अपमेंट करिया ने हैं हांजी समा बहुत बलवान है तोहानगी मतलता दा ते तोठोड़े दर्शकाहनों चांवड़ां दा दा जाए ही जहीं गिनती कर्ण लगी तता समह्यों भी जादा लग आधा अंतधे वीच मैं तोहानो एको सवाल करांगा बड़े पैयारे दर्शका लने दा तुहादे अजीज स्टूडेंटां ले ते जां फिर पर वेख दे विच तुसी सनु चंगा देन ले अपनी अपनी कल्म दे जरीए अपनी अरचनामा दे चरीए की सोचेया ते दर्शकाली की सुझाए हां जी देखो और बड़े अदा हैं भी लोकार नो सुझादे सका तो दर्शका नो मेरी दार्शकानों नो मेरे स्टूडेंट्स नो में सांस जन्यार नो मेरी उन्हें स्टमपत्ति मननें अपनी के लिद्शर के लाध ऑचे जिन्दगी दे विच शाफलता हासल करने लगी दो तरीके हुंदी है एक शॉर्टकाट मैथड एक मतलब लॉंग जैने के आपन लॉंग रंदिंग पिरिएड एक्स्टा ओडिनरी देप नामागी तां आपनों जड़ी साफलता है ओ ज्यादा लंबे सम्मेली रहोगी इंग्लिश कभी होया रावर्ड प्रोस्ट उन्हें भी मत मतलब मेरी रुकैस्ट लालो सुझा लालो भी तो आड़ी जिंदगी चाप्णीना बखरी पहचान बना लो ठीका ना भी कान अलाग सोच ओ जिंदगी जो आड़े ब्रोध कारना ले बहुत मिलने गे एहे दीचे नेचर औल इंस्टेंक्ट ए मतलब कुदरती विर्थी हुं बैठाए जालदी जिते सडा लाका है शीरी अड़ी अडी सर साभ मतलो पाक आया ना मतलो पत्थर ना लब जालदी अपर में एक डाकुमेंटरी मतल लिखी है वह जालदी दार्शका दे रूब रू रू इस स्टूडी ते विची मैं मतलो रिकॉर्ड कारें है इही डितिंग क बैस लोकानों ते मेरे दर्शकानों और भूह ते जूहानों प्यार करने में फेर एक बारी तो आड़ा सारें दा दिल धी गख्राइचों मेरे कोई शव्द नी भी कहें? अगली बार फिर जुरूर तो हाडी होर इंट्रव्यू नमे रूप दे विच लेके दर्शकाने पेश हो वागे इनना शब्दा देनाल एस स्टूडियो दे विच तो हाड़ा फॉंचन थे हार देकतान वार सच्छी काल जी